अगर किसी देश ने अपनी अर्थ विवस्था को दुनिया की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली अर्थ विवस्थाओं में शामिल किया है तो वो है चाइना 13.6 trillion dollar की economy के साथ चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था है लेकिन चाइना की ग्रोथ का ये पहिया थोड़ा धीमे होते नजर आ रहा है चाइना की अर्थ विवस्था की ग्रोथ को जहां अमेरिका जैसे बड़े-बड़े देश भी नहीं रोक पाए वहीं एक वाइरस ने इसे जटका दे दिया है इस वाइरस का असर जहां चाइना के आम लोगों की जिन्दगी पर देखने को मिल रहा है वहीं चाइना की अर्थ विवस्था पर भी इसका काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नमस्कार मैं हूँ भुपेंद्र सोनी और आज किस्सा आज तक पर मैं आपको बताऊंगा की करोना वाइरस का असर आखिर चाइना की एकॉनमी और ग्लोबल एकॉनमी पर क्या पड़ रहा है और साथ ही भारत की एकॉनमी के लिए इसके क्या माइने है सबसे पहले बात करते हैं चाइना की चाइना की अर्थविवस्था सबसे जादा निभर करती है मैनुफेक्चरिंग पर फिर चाहे वो कार हो मोबाइल हो कंजूमर गुड्स हो या फिर कुछ और इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर होगी जिस पर लिखा होगा मेड इन चाइना मैनुफेक्चरिंग के बाद इन चीजों को दूसरे देशों में एक्सपोर्ट किया जाता है यानि अगर ये मैनुफेक्चरिंग रुकती है तो एक्सपोर्ट में भी कमी आएगी और उन देशों में भी नुकसान होगा जहां पर ये चीज़ें बेची जाती हैं करोना वाइरस की वज़ा से चाइना में जादातर इंडस्ट्रीज बंद कर दी गई हैं कार बनाने वाली कमपनियों ने अपने प्लांट बंद कर दिये हैं मोबाइल की प्रोडक्शन भी रुक चुकी है और चाइना में एरपोर्ट खाली हो चुके हैं करोना वाइरस की जहां से शुरुआत हुई उस वहान सिटी की ही बात करें तो यह शहर ओटोमोटिव इंडस्ट्री का हब है जहां गाडियों के पार्ट्स आदी बनाए जाते हैं यही नहीं चाइना की टॉप 10 युनिवर्सिटीज में से दो युनिवर्सिटीज वहान में ही हैं फॉरण कंपनियों के लिए यह शहर काफी एहम है DHL's Resilience 360 Index की माने तो वहान में 50 प्रतीशत manufacturing automotive industry से जुड़ी है और 25 प्रतीशत technology से कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना की tourism industry पर भी काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नए साल की शुरुआत में जहां ये टूरिस्टों का सीजन होता है वहीं लगभग जादा तर international airlines ने चाइना के लिए अपनी flights बंद कर दी हैं एक report के मताबिक चाइना में टूरिस्टों की संख्या में लगभग पचपन प्रतीशत की कमी आई है वही consumer goods की बात करें तो चाइना में consumer goods पर भी काफी गहरा असर पड़ा है वही domestic food market की बात करें तो इस पर भी वाइरस की वज़ा से चाइना में काफी असर पड़ा है अब बात करते हैं चाइना के GDP growth rate की बीजिंग के आंकडों के मताबिक साल 2019 में चाइना का GDP growth rate 6 प्रतीशत रहा था और अमेरिका के साथ पिछले साल trade war के बाद इसके अब और बहतर होने की उम्मीद थी लेकिन करोना वाइरस के बाद GDP growth rate 5 प्रतीशत रहने की उम्मीद की जा रही है ग्लोबल कंपनियों की बात करें तो कई ऐसी कंपनिया हैं जो चाइना से supply पर निर्भर करती हैं एपल को ही लें तो एपल के 800 global suppliers हैं जिनमें से 290 suppliers चाइना में ही हैं दुनिया में बनने वाले टीवीज में से 9% टीवीज चाइना में ही बनते हैं यूरोप और अमेरिका में car manufacturing industries पहले ही shortage होने की बात कह रही हैं वहीं हुंडाई की बात करें तो इस कंपनी ने चाइना से आने वाले spare parts की कमी के चलते South Korea में अपनी production बंद कर दी है यही नहीं अमेरिका की सबसे बड़ी car company General Motors ने भी आंशिक तोर पर production बंद कर दी है जापान की बात करें तो चाइना जापान की machinery, car, truck और technology का काफी बड़ा खरीदार रहा है ऐसे में चाइना में coronavirus से हो रही दिक्कतों के चलते जापान में भी business और economy पर असर पढ़ सकता है अब सबसे एहम सवाल भारत का क्या, automobile sector की बात करें तो भारत अपने electronic products, engineering products और chemical आदी चाइना से ही import करता रहा है लेकिन चाइना में बन रही स्थिती के चलते इनके दाम बनने की उम्मीद की जा रही है जिससे पहले से ही दिक्कतों में चल रहे automobile sector पर और गहरा असर पढ़ने की उम्मीद की जा रही है भारत के tourism पर भी इसका काफी असर देखने को मिल सकता है क्योंकि 2019 में भारत में आने वाले touristों में से 3.1-2% tourist चाइना से ही थे चाइना भारत का एक बड़ा trading partner भी है इंपोर्ट में से 5% एक्सपोर्ट भी चाइना को ही किया गया था कोरोना वाइरस से पैदा हुई स्थिती के चलते इंपोर्ट एक्सपोर्ट की figures में भी कमी आने की आशंका है यही नहीं भारत की diamond industry को भी इससे काफी नुकसान हो रहा है पैरा सीटा मोल जैसी आम दवाई में यूज होने वाली ड्रग जो चाइना से इंपोर्ट की जाती है उसका दाम भी पिछले 10 दिनों में दोगना हो गया है बाकी रही बाद चाइना से आने वाले mobile या technology की तो इनकी shortage भी हो सकती है जिसके चलते इनके दाम बढ़ने की उम्मीद भी की जा सकती है लेकिन भारत के लिए जहां कुछ नुकसान है वही इस थिती का भारत को फाइदा भी मिल सकता है जैसे global buyers, ceramic, home wear, fashion और lifestyle products के लिए चीन की जगा अब भारत की और अपना रुख कर सकते हैं और वहीं चाइना की local production प्रभावित होने के कारण भारत, chemical, petroleum, agricultural, engineering goods और plastic जैसी चीज़े चाइना को export भी कर सकता है यही नहीं चाइना में चल रही स्थिती के चलते कच्चे तेल के rate में कमी आ रही है जिसका फाइदा भारतिय बाजार को मिल सकता है अगर आपको यह किसा पसंद आया हो तो इसे like, comment और share करना मत भूलिएगा और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए आप YouTube पर सर्च कर सकते हैं हमारा show किसा आज तक